Hello students, good morning, welcome to e-learning class. Today our topic is essay on my mother. Dear students, आजम मदर के वेपर essay राइट करेंगे. Okay students, firstly, नेम राइट करेंगे, my mother, मेरी मा, मेरी माताजी. And after then, start करते हैं. First is, my mother, name is Mrs. आपको अपनी मदर का नेम राइट करना है, इस कॉलम में. Okay students, she is 30 years old. वहें 30 साल की हैं. She is a housewife, teacher, doctor. आपकी मदर जो भी हैं, वो राइट करना है. She is a housewife है, housewife, teacher, doctor, जो भी कुछ हैं आपकी मदर. जो भी आपकी मदर का occupation है. She is a good lady. वहें एक अच्छी महिला हैं. She gets up early in the morning. वहें सुबह रोजाना जल्दी उठती हैं. She is very hard working. वहें बहुत महनती हैं. She cooks delicious food for me. Delicious means swathist. वहें मेरे लिए swathist भुजन बनाती हैं. She helps me in my study. वहें पढ़ाई में मेरी सायता करती हैं. She tells me good habits. वहें मुझे अच्छी आदतें सिखाती हैं. बताती हैं अच्छी आदतों के बारे में. She eats simple food. वहें साधर सिंपल साधरन भुजन खाती हैं. वहें साधरन भुजन खाती हैं. She is my best friend. वहें मेरी क्या हैं? सच्ची मित्र हैं. She is my first teacher. वहें मेरी पहली अध्यापक हैं. Dear students, क्योंकि जो हम firstly, जो हम सीखते हैं, वो अपनी mother, father, अपने parents हो से ही सीखते हैं. इसलिए जो हमारे parents होते हैं, वो हमारे पहले शिक्षक होते हैं. उसके बाद फिर हम स्कूल जाते हैं, तो हमारे स्कूल में जो होते हैं, वो हमारे second teacher होते हैं. First teacher हमारे parents होते हैं. She is very kind. वह बहुत दयालू हैं. She always advise me to speak the truth. वह मुझे हमेशा सला देती हैं, सच बोलने के लिए. वह कहती हैं कि हमेशा सच बोलना चाहिए. She tells me good stories at night. वह मुझे रात को कहानिया, वह रात को मुझे अच्छी कहानिया सुनाती हैं. My mother is my life. मेरी मा क्या है, मेरी जिन्दिगी है, मेरा जीवन है. She always respect our elders. वह हमेशा बड़ों का आदर करती हैं. She is very honest. वह बहुत इमानदार हैं. She loves me dearly. वह मुझे बहुत प्यार करती हैं. I respect her very much. मैं उनकी बहुत आदर करता हूँ. या करती हूँ, मैं उनकी बहुत आदर करता हूँ. I am very lucky to have such a mother. मैं बहुत लग्की में भागशाली हूँ. मैं बहुत भागशाली हूँ कि मेरे पास ऐसी मा हैं. या मेरे पास मैं बहुत भागशाली हूँ. मेरे पास ऐसी मा है. I am proud of my mother. मुझे अपनी मा पर बहुत गर्व है. May she live long. मैं चाहती हूँ, या मैं चाहता हूँ कि उनकी आईू लंबी हो. My mother is my life. मेरी मा क्या है, मेरी जीवन है, मेरी जिन्दिगी है. Okay students, our essay is complete and I hope you will understand and you will write in fair notebook, neat and clean. And write करने के साथ साथ आपको learn भी करना है ये. Okay students. Are you kids? Are you kids?